नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे ब्लैक स्टोन के ऊपर। ब्लैक स्टोन के क्या फायदे होते हैं, किस विधि से आप इनको पहन सकते हैं, क्या लाभ मिलेंगे आपको, किस लगन के लोग इसे पहनेंगे तो फायदा होगा, किस कंडीशन में आपको इसे पहनना है, अस्त और अंश की प्रक्रिया में इसका क्या महत्व है, तमाम चीजें, तमाम जानकारी आपको देने जा रहा हूं। देखिए, जैसा आप लोगों का रिस्पॉन्स आया कि शास्त्री जी आज तक आपने ब्लैक स्टोन के बारे में नहीं बताया, हिंदी में जिसे काला पत्थर भी बोलते हैं, आज मैं आपको इसके बारे में बताने जा रहा हूं। देखिए, ब्लैक स्टोन ये शनि का ही रत्न माना जाता है और साथ ही साथ ये राहु और केतु के दुष्परिणाम में कमी करता है। यह हम कह सकते हैं ये शनि के साथ साथ राहु और केतु के लिए भी पहना जाता है। बहुत चमत्कारी और बहुत बेहतरीन रत्न है। ये बीमारियों को दूर करता है। अगर आप लगातार बीमार हो रहे हैं, खासतौर से अगर मांसपेशियों में दिक्कत है, घुटनों में दिक्कत है, ऊर्जावान बनाता है व्यक्ति को, पाचन तंत्र में दिक्कत है, मतलब यानी आपका लीवर से रिलेटेड आपको दिक्कत आ रही है, जोड़ पैर और पैरों में दिक्कत है, साथ ही साथ अगर आप बार बार बीमार पड़ रहे हैं तो दिक्कत है, दो आप इसको पहन सकते हैं ब्लैक स्टोन को, आपको फायदा देगा। साथ ही साथ शरीर की कोई भी जोड़ में अगर दिक्कत आ रही है तो आप ब्लैक स्टोन को पहनिए, फायदा होगा। बीमारियों में ये बहुत असरदार है। आपकी बीमारियों अगर आपको सूट कर गया तो कहीं ना कहीं आपको मानसिक और शारीरिक रूप से फायदा देगा। साथ ही साथ ब्लैक स्टोन क्योंकि शनि का रत्न है तो इसमें शनि की विशेषताएं बनाई बताई जाती हैं, शनि की विशेषताएं इसमें होती हैं, तो इसको पहनने से जातक को काफी हद तक फायदा मिलेगा। अब वो फायदा कैसा होगा ये आपको कुंडली को देख के पता चलेगा। अब देखिए, जैसे लगन की अगर हम बात करें तो ब्लैक स्टोन फायदेमंद होगा वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला, मकर और कुंभ लगन के लोगों के लिए। अब जैसे यहाँ पे दो लिखा है तो ये वृषभ लगन है, तीन है तो मिथुन लगन है, छह है तो कन्या लगन, सात तो तुला, दस और ग्यारह मकर और कुंभ लगन के लोग इसको पहन सकते हैं। राशि की बात नहीं कर रहा हूं यहाँ पे, मैं लगन की बात कर रहा हूं। काफी इफेक्टिव है रतन है ये। और अगर आप नीलम अगर नहीं खरीद पा रहे तो ब्लैक स्टोन को आप धारण कर सकते हैं। तो पहली कंडीशन दो, तीन, छह, सात, दस, ग्यारह ये लगन होनी चाहिए, यानी वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला, मकर और कुंभ लगन हो। और साथ ही साथ अब आपको शनि का प्लेसमेंट देखना होगा। जहां जहां मैंने टिक लगाया है, अगर शनि यहाँ पे है तो आपको शनि फायदा देंगे। शनि का फायदा होने का मतलब ये जो रतन है ये शनि की विशेषताएं बताता है और शनि अगर कमजोर हैं या फिर उन अस्त हैं तो उनको एक्टिव कर देता है और उनके पॉजिटिव फल में वृद्धि होगी। तो देखिए, अगर शनि अगर भाग्य भाव में बैठे हैं, ये लगन है और शनि बैठे हैं भाग्य भाव में, तो देखिए वृषभ लगन है अपनी खुद की राशि में, तो जातक को भाग्य का साथ मिलेगा, पिता के साथ संबंध अच्छे होंगे, जिस चीज में जातक हाथ डालेगा उसमें फायदा। इसी प्रकार दसवें भाव में अगर शनि है अपनी खुद की राशि में, यहाँ पे शनि ससनामक योग बनाए हुए हैं और सूर्य से अस्त या उनकी डिग्री कम हुई और शनि यहाँ पे ही है, तो जितना जातक को फायदा मिलना चाहिए तो उतना फायदा नहीं मिलेगा। तो इस केस में आप ब्लैक स्टोन को धारण कर सकते हैं। व्यापार की दृष्टि से, मान सम्मान की दृष्टि से, रोजगार की दृष्टि से, प्रमोशन की दृष्टि से फायदा होगा। ग्यारहवें भाव में भी पहन सकते हैं, लाभ की दृष्टि से फायदा होगा। पांचवें भाव में अगर स्टूडेंट है, पढ़ाई कर रहे हैं तो अच्छा होगा, जातक की यारदास और बुद्धिमान होगा, जातक अपनी बुद्धि से अच्छे निर्णय लेने वाला। चौथे भाव में तमाम सुख को बढ़ा देगा और दूसरे भाव में धन सेविंग करेगा, जातक को धन का फायदा होगा। शनि का प्लेसमेंट देखना जरूरी है क्योंकि शनि का रत्न होता है ब्लैक स्टोन। अगर शनि छह आठ बारह में है, त्रिक भाव में है, इनमें नहीं पहनना क्योंकि ये बाधा, ऑब्स्टेकल्स, कष्ट, दुर्घटना, मानसिक हानि, परेशानी, शारीरिक और मानसिक दिक्कत को पैदा करते हैं ये तीन भाव। तो इसमें अगर शनि है तो मत पहनेगा क्योंकि ये जो रत्न होता है ये ग्रह को एक्टिव करता है। अंश और अस्त की प्रक्रिया में ज्यादा फायदा देगा। दूसरा, शनि अगर नीच के हैं, कहीं पे भी एक लिखा है और शनि है वहां पे, तो मत पहनिए, वहां पे वो नीच के हो जाते हैं। तो इन लगनों के अंदर ही आप पहनेंगे। दूसरी कंडीशन मैंने आपको बता दी। अब विधि अगर आपको समझना है तो शनिवार के दिन शाम को आप मध्यमे का उंगली में इसको पहन सकते हैं, शनि के बीज मंत्र करके आप धारण कर लीजिए। साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं तो पेंडेंट बना के चांदी में गले में भी काले धागे में आप इसको पहन सकते हैं। ये आपको बहुत अच्छे फल देगा, सकारात्मक फल देखने को आपको इसको मिलेंगे। यह भी एक बहुत इफेक्टिव रत्नों में से एक रत्न होता है ब्लैक स्टोन। और साथ ही साथ राहु और केतु के दुष्परिणाम में भी ये कमी कर देगा। और देखिए दो तीन छह सात दस, ये दो तीन छह सात दस ग्यारह यानी वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला, मकर और कुंभ, इन लगनों के अंदर शनि भी कारक होते हैं और राहु और केतु भी कारक होते हैं। इसलिए ब्लैक स्टोन को पहनने से आपको फायदा होगा। तो नमस्कार दोस्तों, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करना, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।